और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना कच्चे आम के द्वारा तैयार CANDY RECIPE जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। एक बार आपने इस तरीके से कच्चे आम की CANDY को बना के तैयार कर लिया तो बच्चों से लेकर बड़ों तक पसंद आएगी। इस CANDY को आप काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसी के साथ साथ अपनी दूसरी रेसिपी बना के तैयार की है। CANDY को बनाने के बाद जो बचा हुआ आम था उसके द्वारा हमने ये इस तरह से chutney को बना के तैयार किया है। आप इसको किसी भी ओकेजन पे बना के तैयार करिए या काफ़ी दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। बचे हुए CANDY के पानी के द्वारा हमने इस तरीके से आइसक्रीम को बना के तैयार किया। तो दो KG आम के द्वारा हमने तीन रेसिपियों को बना के तैयार किया, जिसमें CANDY है, chutney और आइसक्रीम है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने CANDY को बना के तैयार कर लेना है। तो इसके लिए दो KG हमने कच्चा वाला आम लिया। आम अगर पूरी तरीके से कच्चा रहेगा तभी इसकी कैंडियाँ एकदम से परफेक्ट बन के तैयार होती हैं। तो इस तरह दो KG आम को पहले हमने दो से ढाई घंटे के लिए पानी के अंदर रख दिया था और रखने के बाद पूरे आम को हमने निकाल लिया। निकालने के बाद अब इसको हमने छील के काट लेना है। तो जिस तरीके से आप छोटी बड़ी CANDY को बना के तैयार करना उसी तरीके से कट करके तैयार कर लीजिए। हमने इसके लंबे लंबे पीसेस निकाल के तैयार कर लिए हैं। तो आम को हमने छील लिया और छीलने के बाद इस तरीके से इसको निकाल लेते हैं और फिर पतले पतले एक में करीब पाँच से छः पीस निकाल देते हैं। कुल मिला के एक आम से करीब बारह से पंद्रह पीस निकल जाते हैं। अब जो बची हुई गुठली है इसको रख देते हैं साइड में और इसी तरीके से सारे पीसेस को हमने कट करके तैयार कर लेना है। अब इस तैयार आम को हमने दो बार अच्छी तरीके से पानी से धुल के साफ़ कर लेना है। तो इसके लिए आप कोई भी बड़ा बर्तन ले लीजिए, उसके अंदर पूरे पीसेस को डाल देते हैं और डालने के बाद ऊपर से पानी डाल देते हैं और आम के पीसेस को हमने थाली के अंदर निकाल लेना है। इसी प्रोसेस के द्वारा दोबारा भी इसको धुल के साफ़ कर लेते हैं। दो बार में ये अच्छी तरीके से साफ़ हो जाता है। इस तरीके से देखिए दोनों बार हमने साफ़ करके तैयार कर लिया। इस तरीके से देखिए आम तैयार हो गया। अब इसको हमने पका के तैयार कर लेना है और जो बचा हुआ पानी इसको फेंक देते हैं। तो इसको पकाने के लिए आप भगोना ले लीजिए या फिर कढ़ाई ले लीजिए, कोई भी छिछला बर्तन में आप पका सकते हैं। इसके लिए हमने एक कढ़ाई ले ली और कढ़ाई के अंदर लगभग एक से सवा लीटर तक पानी को डाल देते हैं। इसको रख देते हैं गैस पे। जब तक इसके अंदर उबाल आता है आपको दिखा देते हैं। इस तरीके से देखिए बची हुई गुठलियां हैं और इनके अंदर काफ़ी अधिक मात्रा में PULP लगा है और एक आम इसमें से पका हुआ था तो इसको हमने पहले ही छोटे टुकड़े में कट करके तैयार कर लिया। इसी बचे हुए PULP के द्वारा हमने chutney को बना के तैयार कर लेना। जो हमने पानी रखा था उसके अंदर अच्छी तरीके से उबाल आ गया। अब जो हमने आम के पीसेस कट करके रखे थे धुल के साफ करके पूरे पीसेस को इसके अंदर डाल देते हैं। खौलते हुए पानी के अंदर ही इन पीसों को डालना है। दोबारा से उबाल आने तक इसको हमने पका के तैयार कर लेना। अगर आपको लगता है इसके अंदर पानी कम है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा गर्म पानी डाल दीजिएगा, पर ठंडा पानी का उपयोग बिल्कुल नहीं करिएगा।
अब इसको हमने कवर करके छोड़ देना और इधर जो हमने आम के पीसेस लिए थे उसी हिसाब से इसके अंदर हमने चीनी ले लिया। तो जो आम के पीसेस थे लगभग डेढ़ के जी के करीब आम के पीसेस होंगे। तो इसके अंदर हमने 700 से साढ़े सात सौ ग्राम चीनी का उपयोग किया है। इसी के साथ साथ एक बड़ा सा भगोना ले लेते हैं जिसके अंदर हमने बाद में candy को बना के तैयार करना है। और इस तरीके से देखिए उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को तुरंत बंद कर देते हैं और बंद करने के बाद इन सारे पीसों को एक छन्नी के अंदर निकाल के रख लेना है। आम को पकाते समय एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, इसको हमने ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना। अगर आप इसको ओवर कुक कर देंगे तो सारे पीसेस टूट जाएंगे और candy अच्छी तरीके से बन नहीं पाएगी। इसको हमने आधे को छन्नी के अंदर निकाल लिया और निकालने के बाद थोड़ी देर इसको इसी तरीके से रहने देते हैं जिससे इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी हो वो कढ़ाई के अंदर चला जाए। हमने एक भगोना तैयार करके रखा है, उसके अंदर पूरे आम के पीसेस को डाल देते हैं और ऊपर से हमने आधी चीनी को इसके ऊपर डाल दिया। जो कढ़ाई के अंदर बचा हुआ आम था उसको भी हमने छन्नी के अंदर निकाल लिया है। पूरे पानी को निकालने के बाद इसके अंदर आम को डाल देते हैं, ऊपर से बची पूरी चीनी को इसके अंदर डाल दिया। एक प्लेट की सहायता से इसको ढक के लगभग दो घंटे के लिए छोड़ देते हैं। जो कढ़ाई के अंदर बचा हुआ पानी है उसके अंदर जो गुठलियाँ बची थी पूरी गुठलियों को इसके pulp के साथ इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद इसको हमने कवर कर देना और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है। उबाल आने के बाद इसको पाँच से छः मिनट तक पका के तैयार कर लेते हैं जिससे आम अच्छी तरीके से पक जाए। और इस तरीके से देखिए इसको पकते हुए पाँच मिनट हो गया। इस तरीके से देखिए गुठलियों पर लगा हुआ pulp अच्छी तरीके से पक के तैयार हो गया। अब हमने गैस की फ्लेम को बंद कर देना और इसको ढक के लगभग दस से पंद्रह मिनट तक इसी तरीके से छोड़ देते हैं। candy को रखे हुए लगभग दो घंटे हो गए हैं। अब इसको हमने अच्छी तरीके से मिला देना। चीनी लगभग घुल गई, थोड़ी सी चीनी बची हुई तो आप इसको चारों तरफ इस तरीके से घुमा लीजिए। इस तरीके से इसको हमने मिला लेना है। हर दो से तीन घंटे बाद इसको आप मिलाते रहिए और दो दिन तक इसी तरीके से करने के बाद ये candy बन के तैयार हो जाती है। इसको रख देते हैं साइड में। अब जो हमने आम की गुठलियों को पका के तैयार किया था उसको रखे हुए लगभग पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। तो हमने सारी गुठलियों को एक थाली के अंदर निकाल के रख लेते हैं और बाद में इसके पूरे pulp को निकाल लेंगे। और जो कढ़ाई के अंदर बचा हुआ पानी है उसको आप फेंकिएगा नहीं। इसके द्वारा आप दाल को बना के तैयार कर सकते हैं, कढ़ी को बना के तैयार कर सकते हैं, किसी भी सब्जी के अंदर आप इसको डाल सकते हैं, या तो फिर आप इसको स्टोर करके रख लीजिए। जब भी कुछ खट्टा बना के तैयार करना है उसके अंदर डाल लीजिए। लेकिन इस पानी का उपयोग अभी आम को पीसने में हमने करना है। aam ki chatni को बनाने के लिए एक पोती हमने लहसुन लिया है, दो इंच हमने अदरक के टुकड़े को लिया, आठ से दस हमने लाल मिर्च ली है। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर अदरक लहसुन भी आप इसके अंदर स्किप कर सकते हैं। अब हमने लहसुन को छील के तैयार कर लिया और साथ ही साथ अदरक को भी छील लेते हैं, उसके भी छोटे टुकड़े कट करके तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से देखिए अदरक और लहसुन तैयार हो गया। अब इसको हमने पकाने के लिए एक पैन ले लेना है और पैन के अंदर अदरक और लहसुन और लाल मिर्च को डाल देते हैं। पर इसके अंदर लाल मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है तो चार से पाँच पीस हमने लाल मिर्च को हटा दिया है।
अब इसके अंदर लगभग 100 से सवा सौ एम के करीब हमने पानी को डाल दिया। पानी डालने के बाद एक प्लेट की सहायता से ढक के इसको गैस पे रख देते हैं। इधर जो हमने आम की गुठलियों को निकाला था, इसके अंदर से सारे PULP वाले हिस्से को निकाल के थाली के अंदर ही रख लेते हैं। ये जो तैयार आम का PULP है, लगभग 300 से 350 ग्राम के करीब ये PULP तैयार हो गया है। अब इसको रख देते हैं साइड पे और जो हमने गैस पे रखा था, उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम लो कर दिए थे, इसको चार से पाँच मिनट तक पका के तैयार कर लिए। इस तरीके से देखिए अच्छी तरीके से पक गया है और इधर जो हमने आम का PULP निकाल के रखा था, उसको एक मिक्सी के जार के अंदर डाल देते हैं। तो पीसते समय हमने थोड़े से पानी को डाल देना है। तो जिस पानी के अंदर हमने गुठली को पका के तैयार करते हैं, उसी पानी को इसके अंदर डाल देते हैं। इस तरीके से देखिए एकदम बारीक पेस्ट बन के तैयार हो गया। अब इसको हमने छान लेना है। छानना इसलिए कि अगर इसके अंदर कोई रेसी वगैरह हो तो वो छन्नी के अंदर रह जाए। इस तरीके से देखिए पूरी पेस्ट को हमने छन्नी के अंदर डाल दिया। अब हमने ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल दिया। अब उसी जार का उपयोग करना है और इसके अंदर लहसुन, लाल मिर्च, अदरक को डाल देते हैं। इसका भी बढ़िया बारीक पेस्ट बना के तैयार कर लिया था। इस पूरी पेस्ट को इसके अंदर डाल देते हैं। जार के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इस पानी को भी इसके अंदर डाल दिया। इसको अच्छी तरीके से छान लिया। तरीके से देखिए लाल मिर्च के छिकले, बीज वगैरह जो भी बड़े पीसेस हैं वो छन्नी के अंदर रह गए हैं। अब इसको हमने अच्छी तरीके से मिला लेना है। मिलाने के बाद इसके अंदर आप गुड़ और चीनी दोनों डाल सकते हैं या फिर आप इसको केवल चीनी या केवल गुड़ के द्वारा भी बना के तैयार कर सकते हैं। तो 100 से सवा सौ ग्राम के करीब हमने चीनी डाला है और 150 ग्राम के करीब इसके अंदर हमने गुड़ डाला है। जो कढ़ाई के अंदर बचा हुआ पानी है, उस पूरे पानी को आप किसी भी ग्लास या डिब्बे के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं। इस तरीके से देखिए इतना पानी बच गया, बाकी पानी को हमने पीसते समय उपयोग कर लिया था। अब इस पूरी चटनी को हमने गैस पर रख देना और गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम कर देती हैं। इसको चलाते हुए दोबारा से उबाल आने तक हमने पका के तैयार कर लेना है। इस तरीके से देखिए इसके अंदर उबाल आ गया और चीनी और गुड़ अच्छी तरीके से इसके अंदर घुल मिल गई। अब इसके अंदर स्वाद के अनुसार एक टेबल स्पून हमने काला नमक डाल दिया और एक टेबल स्पून इसके अंदर हमने सादा नमक डाल दिया। आप चाहें तो केवल काला नमक, केवल सादा नमक भी डाल सकते हैं। अच्छी तरीके से इसको हमने मिला देना है। चटनी को बनाने में हमने किसी और मसाले का उपयोग नहीं किया, जिससे लहसुन और अदरक का फ्लेवर इसके अंदर बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसके अंदर कोई भी फूड कलर डाल सकते हैं, पर इसके अंदर हमने एक टेबल स्पून चुकंदर के पाउडर को डाल देना है। तो चुकंदर के पाउडर के अंदर हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया, करीब तीन से चार टेबल स्पून, और इस पाउडर को अच्छी तरीके से घोल लेते हैं और पूरे पाउडर को इसके अंदर डाल देते हैं। डाल के इसको आप अच्छी तरीके से मिला लीजिए तो इस चटनी का कलर बहुत अच्छा आएगा। इसको चलाते हुए गैस की मीडियम फ्लेम पे करीब तीन से चार मिनट तक चटनी को हमने पका के तैयार कर लेना है। तो पूरी चटनी को बनने में लगभग 18 मिनट का समय लगा। इस तरीके से देखिए चटनी बन के तैयार हो गई। गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और जब ये ठंडी होगी तो थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। बीच बीच में जब भी आपको मौका मिले तो CANDY को आप एक बार अच्छी तरीके से मिला दीजिए। और जो हमने चटनी को बना के तैयार किया, इसको रखे हुए दो घंटे हो गए, ये पूरी तरीके से ठंडी हो गई। अब इस चटनी को आप किसी भी कटोरे के अंदर भर के रख सकते हैं। अगर छोटी मोटी पार्टी में चटनी सबको ये को बहुत पसंद आएगी, या फिर आप इसको स्टोर करके किसी भी कांच की बोतल के अंदर भर के रख सकते हैं।
बाहर रख के इस चटनी को आप एक हफ्ता दस दिन खा सकते हैं। फ्रिज में रख के आप इसको एक से दो महीने तक इंजॉय कर सकते हैं। इस तरीके से देखिए चटनी की रेसिपी पूरी बन के तैयार हो गई। अब जो हमने candy रखा था इसको रखे हुए भी दो दिन हो गए। इसके अंदर चीनी अच्छी तरीके से घुल मिल गया, इसका फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो गया। और candy को हमने छान लेना है, तो इसके लिए हमने एक थाली रख दी। थाली के ऊपर छन्नी को रख देते हैं और इस पूरी candy को हमने निकाल लेना है। निकालने के बाद इसके पानी से अलग कर देते हैं। तो candy का बचा हुआ पानी है, इसी के द्वारा बाद में हमने आइसक्रीम को तैयार करके रखना है। तो इसको रख देते हैं साइड में। और जो हमने candy को छन्नी के अंदर निकाल के रखा, वापस से उसी भगोने के अंदर एक कटोरी रख देते हैं। इसको लगभग दो घंटे के लिए हमने इसी तरीके से रख देना है और चाशनी वाले पानी को भी इसी के ऊपर रख देते हैं। और इसको रखे हुए लगभग दो घंटे हो गए हैं, ये थोड़े से ड्राई हो गए हैं। इस पूरी तैयार candy को हमने थाली के ऊपर अच्छी तरीके से फैला देना है, जिससे इसको सूखने में समय भी नहीं लगेगा और आसपास इसके हवा भी आती रहे। अब आप इसको तीन से चार घंटे के लिए धूप में रख दीजिए, जिससे ये थोड़े से ड्राई हो जाए और इसकी candy आप काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। आपके पास धूप की सुविधा ना हो तो आप इसको पाँच से छः घंटे के लिए पंखे के नीचे रख दीजिए। और इस तरीके देखिए धूप में रखे हुए लगभग तीन घंटे हो गए, ये थोड़े से ड्राई हो गए। अगर आप इसको काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रखना हो तो इसको आप पाँच से छः घंटे धूप में सुखा दीजिए तो ये अच्छी तरीके से ऊपर से ड्राई हो जाएंगे। पर ये candy अंदर से जूसी रहे, ऊपर से ड्राई रहे, इस तरीके से हमने इसको सुखा के तैयार किया है। एक कटोरी के अंदर हमने चार से पाँच टेबलस्पून चीनी लिया था, उसके अंदर एक टेबलस्पून मैदा डाल देते हैं और इसको मिक्सी के जार के अंदर डाल के बढ़िया पाउडर बना के तैयार कर लेते हैं। इस पाउडर को जो हमने candy को तैयार करके रखा है पूरी को इसके ऊपर डाल देते हैं। डालने के बाद हाथों के द्वारा इस सारी candy को अच्छी तरीके से हमने मिला लेना है, जिससे आप जो इस तरीके की candy बना के तैयार करें तो काफ़ी दिनों के लिए आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। या फिर जो आइसिंग SUGAR आती है उसको भी आप इसके ऊपर डाल के अच्छी तरीके से मिला सकते हैं। और इस तरीके से देखिए दूसरी रेसिपी बन के तैयार हो गई जो आम के द्वारा तैयार candy है। दो KG आम के द्वारा देखिए दोनों रेसिपियाँ बन के तैयार हो गई और इन दोनों को आप काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। जो थाली के अंदर बचा हुआ candy का पानी है उस पानी के द्वारा हमने आइसक्रीम को बना के तैयार कर लेना है। तो इसके लिए चार से पाँच हमने डिस्पोजल वाली ग्लास ले ली, उसके अंदर सभी को डाल देते हैं और जो बचा हुआ है इसको आप स्टोर करके रख लीजिए। इसके द्वारा शरबत को बना के तैयार कर लीजिए या फिर जब आइसक्रीम खाना हो उस समय भी आप इसको बना के तैयार कर सकते हैं। अब हमने एल्युमिनियम फॉइल से इसको कवर कर देना है और आप इसके ऊपर कोई भी स्टिक लगा सकते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा सारे को हमने तैयार करके छः से आठ घंटे के लिए फ्रीजर के अंदर आप रख दीजिए और अच्छी तरीके से आइसक्रीम बन के तैयार हो जाती है। अगर आपको ये सारी रेसिपियाँ अच्छी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखें, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।